namaskar dosto, मैं Aryan sharma और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारहवीं के इतिहास का पांचवा अध्याय। इससे पहले वाला अध्याय आप लोग नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग जाके सभी अध्याय का अलग अलग चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव को देख सकते हैं और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग टोटल बीस क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इन सारे प्रश्नों में से आप लोग कितने प्रश्नों का आंसर पहले से जानते थे। आप हमें ये कमेंट करके ज़रूर बताएंगे ताकि मुझे भी पता चले आपकी पढ़ाई कैसी है। अब पहला नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है, अकबरनामा की रचना किसने किया था? अकबरनामा की रचना किसने किया था? इसका राइट आंसर जो हो जाएगा डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा अबुल फजल। तो अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। दूसरा नंबर दूसरा नंबर प्रश्न आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे, भूमि सुधार भूमि सुधार संबंधी जब्ती प्रथा किसकी then है? भूमि सुधार संबंधी जब्ती प्रथा किसकी then है? तो फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का जो ऑप्शन ए दे रखा है अकबर, ऑप्शन बी दे रखा है बीरबल और ऑप्शन सी दे, दे रखा है टोडरमल और ऑप्शन डी दे रखा मानसिंह। तो फ्रेंड्स, दूसरा नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा टोडरमल। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारे पास है सी, तो तीसरा, कुतुब मीनार का निर्माण किसके स्मृति में कराया गया था? कुतुब मीनार का निर्माण किसके स्मृति में कराया गया था? ऑप्शन ए कुतुब कुतुब एदिन ऐबक और ऑप्शन बी बलबन और ऑप्शन सी जो है ख्वाजा मोइनु मोइनुद्दीन चिश्ती और ऑप्शन डी है बख्तियार काकी। तो राइट आंसर इसका जो हो जाएगा डी ही हो जाएगा, बख्तियार काकी ही। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं चौथे नंबर, और चौथा नंबर है यहाँ पे अकबर के समकालीन नहीं था। ऑप्शन चौथा नंबर प्रश्न है अकबर के समकालीन नहीं था। तो ऑप्शन ए है यहाँ पे रानी एलि एलिजाबेथ और ऑप्शन बी है हेनरी चतुर्थ फ्रांस के और ऑप्शन सी है अब्बास महान और ऑप्शन डी है जार निकोलस। तो चौथे नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, जार निकोलस रूस। ठीक है, अगला प्रश्न पांचवा नंबर पांचवा नंबर है तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम मुगल सम्राट ने किया था। अब कौन किया था? देखिए ये ना क्वेश्चन कंपटीशन के एग्जाम में भी पूछे जा चुके हैं, ठीक है, बहुत बार। तो तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan और ऑप्शन डी है औरंगजेब। तो पांचवें नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा अकबर जो थे वो तंबाकू खाते थे, सेवन करते थे, सबसे पहला सम्राट थे।
अगला प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न जो है बहुत बड़ा है, देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे ऑप यहाँ छठा नंबर है, सन सोलह सौ से सत्रह सौ ईस्वी के बीच भारत की आबादी लगभग थी। सोलह सौ से सत्रह सौ ईस्वी के बीच में भारत की आबादी कितनी थी? तो फ्रेंड्स छठे नंबर का आंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा, पाँच करोड़ आबादी थी। और आप लोग को बताना है दो हज़ार बीस का आबादी कितना है। अगला प्रश्न दो हज़ार बीस का आबादी आप लोग को कमेंट करके बताना है, ठीक है। देखते हैं आप लोग को पता है कि नहीं। बाबरनामा ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? बाबरनामा ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है? Option A Badayuni, option B Abul Fazl, option C Babur और ऑप्शन डी है जहांगीर। इस सातवां नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, बाबर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न हमारे पास है आठवां नंबर, साम्राज्यवादी इतिहासकारक हैं। साम्राज्यवादी इतिहासकारक हैं, इसका जो ऑप्शन ए है अबुल कादिर बदायूनी और ऑप्शन बी है डब्ल्यू एच मॉरलैंड और ऑप्शन सी है R P Tripathi R P Tripathi, option D है आर एस शर्मा। तो साम्राज्यवादी इतिहासकारक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा option B W H Morland. अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, नंबर नंबर और नंबर नंबर प्रश्न में है, किस ग्रंथ में आदम से लेकर अकबर के काल तक का इतिहास मिलता है? Option A Baburnama, option B Akbarnama, option C Jahangirnama और ऑप्शन डी जो है सभी है, इनमें से सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बाबरनामा, सॉरी इसका जो है नौ नंबर का अकबरनामा, इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबरनामा, ठीक है। किस ग्रंथ में आदम से लेकर अकबर काल तक का इतिहास इतिहास मिलता है? तो अकबरनामा में मिलता है, ठीक है। नौ नंबर का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं दसवां नंबर, और दसवां नंबर जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको अच्छी तरह से याद रखेंगे। अकबर ने किस किसे अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया? अकबर ने किसे अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया? Option A Todarmal, option B Mansingh, option C Fauji और ऑप्शन डी अब्दुल रहीम खान या खाने खान लिखा हुआ, सॉरी अब्दुल रहीम खान होगा, ठीक है, खान। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा टोडरमल को। अकबर ने किसे अपना वित्त मंत्री नियुक्त किया था? तो टोडरमल को नियुक्त किया था। अगला प्रश्न ग्यारह नंबर, आइन ए अकबरी किसने लिखा? आइन ए अकबरी किसने लिखा? Option A Babur, option B Faizi, option C Abul Fazl और ऑप्शन डी बदा बदायूनी, ठीक है। ग्यारह नंबर का जो राइट आंसर हो गया अब्दुल अबुल फजल, राइट आंसर अबुल फजल। अगला प्रश्न बारह नंबर देखिए, बारह नंबर है, शिकार के समय रास्ते में पड़ने वाले गांव में भूराजस्व संबंधी जानकारी किस सम्राट ने सर्वप्रथम प्राप्त की? शिकार के समय रास्ते में पड़ने वाले गांव में भू राजस्व संबंधी जानकारी किस सम्राट ने सर्वप्रथम प्राप्त की? तो बारह नंबर का जो ऑप्शन ए दे रखा है Akbar, option B Humayun, option C Jahangir और ऑप्शन डी शाहजहां। तो इसका जो राइट आंसर आप लोग के मन में चल रहा होगा, इसका राइट आंसर होगा ए अकबर। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अभी तक आपने तेरह बारह प्रश्न देखे हैं और बारह प्रश्न में कितने प्रश्न का याद था आप लोग को पता ही होगा। लास्ट में आप लोग को कमेंट करके बीस प्रश्नों में बीस प्रश्न जो है आज हम आपको बताएंगे, उसमें से आप लोग को कितने प्रश्न याद था वो आप भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। ठीक है, तेरह नंबर की ओर चलते हैं। अबुल फजल कृति आइन ए अकबरी में किस शासक का वर्णन है? Option A Babur, option B Akbar, option C Jahangir और ऑप्शन डी शाहजहां। तेरह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा अकबर हो जाएगा। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। चौदह नंबर, तंबाकू का सेवन सबसे पहले मुगल सम्राट ने बंद कराया। देखिए, एक तो आपको हम बताए थे तंबाकू सेवन सबसे पहले किस मुगल सम्राट ने किया था, ठीक है, और यहाँ पे है तंबाकू का सेवन सबसे पहले मुगल सम्राट ने बंद कराया। ऑप्शन ए जो है अकबर है और ऑप्शन बी जो है बाबर है, ऑप्शन सी शाहजहां है और ऑप्शन डी जो है जहांगीर है। देखिए चौदह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा जहांगीर बंद करवाया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम लोग। पंद्रह नंबर, पंद्रह नंबर में है भारत में तंबाकू का पौधा लगाया था। देखिए भारत में तंबाकू का पौधा लगाया था किसके द्वारा लगाया गया था? अंग्रेजों द्वारा या हुनों द्वारा या पुर्तगालियों द्वारा या अरबों द्वारा। तो फ्रेंड्स पंद्रह नंबर का जो राइट आंसर हो गया पुर्तगालियों द्वारा, क्योंकि ये जो थे एक बिजनेसमैन थे, एक व्यापारी थे और भारत में सबसे पहले आने वाला व्यापारी जो थे पुर्तगाली ही थे और पुर्तगाली को तो मतलब व्यापारी तो व्यापार करेंगे ही, इसलिए पुर्तगाली ने यहाँ पे भारत में वो तंबाकू का पौधा लगाया और आज तक वो तंबाकू चलते आ रहा है। अगला प्रश्न सोलह नंबर, हुमायूं का भाई था कौन था? तो फ्रेंड्स हुमायूं का भाई कौन था आप लोग को याद होगा। तो ऑप्शन ए है कामरान, ऑप्शन बी है हिंदाल और ऑप्शन सी है अंस्करी और इनमें से सभी ऑप्शन डी। तो सोलह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा कामरान और ऑप्शन बी हिदाल और ऑप्शन सी अस्करी, इनमें से सभी। तो ये सभी जो थे हुमायूं के भाई ही थे।
अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, सत्रह नंबर, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सत्रह नंबर है, भारत का प्रथम मुगल सम्राट कौन थे? भारत का प्रथम मुगल सम्राट कौन थे? Option A Akbar, option B Babur, option C Shahjahan, option D Aurangzeb. देखिए शाहजहां आप लोग को पता है ताजमहल किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनाया था अपने मुमताज के वगैरह सब में, आप लोग को पता ही होगा। तो भारत का सर्वप्रथम मुगल सम्राट कौन था? तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबर था। ठीक है, याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन अठारह नंबर पे चल आ चुके हैं हम लोग। तो अठारह नंबर में है तुजुक ए तुजुक ए बाबरी किसने लिखी? Option A Babur, option B Faizi, option C Abul Fazl, option D Humayun. Taj Tuzuk e Babri किसने लिखी? अठारह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा बाबर लिखा था। अगला प्रश्न की ओर चलेंगे हम लोग। अगला प्रश्न डिस्प्ले पे आप लोग को दिख रहा है, हाँ, तो यहाँ पे देख लिया जाए, कह रहा है कि मनस बदारी मनस बदारी व्यवस्था किस शासन के द्वारा शुरू की गई थी? Option A Babur, option B Akbar और ऑप्शन सी शेरशाह और ऑप्शन डी हुमायूं। तो मनस बाद बदारी व्यवस्था किस शासन के द्वारा चली चलाई गई थी या शुरू की गई थी? तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर के द्वारा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं बीस नंबर, कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया? देखिए कुतुब मीनार का कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया, या इस तरह भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, कुतुब मीनार का निर्माण किसने किया या कुतुब मीनार किसने बनवाया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, आप लोग को इसका राइट आंसर करना है कुतुबुद्दीन ऐबक, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी हमने बीस प्रश्न किया और बीस प्रश्न जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थे आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो इस बीस प्रश्न में से आपको कितने प्रश्न का आंसर पहले से पता था और आपने कितना सही किया, वो राइट आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना इसी तरह के वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।